नमस्कार और आप देख रहे हैं Pal Pal. दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं d5 Caterpillar tractor की तरह चलने वाला एक बड़ी दैत्याकार मशीन के बारे में, जिसे d5 Caterpillar कहा जाता है। ये मशीन बहुत खास होती है और दैत्याकार रूप में एक बड़े हाथी की तरह दिखती है, जिसके आने से कृषि क्षेत्र में काफ़ी विस्तार हुआ है। विशाल आकार के कारण ये मशीनें लोगों को आकर्षण का केंद्र बनी रही। ज़्यादातर ये मशीनें अमेरिका और अन्य संपन्न देशों में ही लोग इन्हें खरीदते थे। भारत में इनके ज़्यादा महंगे होने के कारण व तेल की खपत बहुत अधिक होने की वजह से डिमांड काफ़ी कम रही थी। इनको भारत में लाया गया, लेकिन गिने चुने ऐसे संस्थान थे जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटियाँ थी, वहीं पर इनको लाया गया था। अपने विशाल रूप के कारण इन मशीनों ने भूमि को समतल करने का काफ़ी काम किया। उबड़ खाबड़ जो ज़मीनें थी उनको भी सुधारा था। इसी तरह की हम वीडियो आपको एक और दिखाने जाएंगे, लेकिन आपको सबसे पहले बता देते हैं कि इस वीडियो में जो ट्रैक्टर नुमा मशीन आपको दिख रही है वह एक खास मशीन है और इस समय राजस्थान के कृषि विभाग की जैतून ऑलिव कल्टीवेशन लूणकरणसर बीकानेर राजस्थान में है। वहाँ पर ये इस तरह की मशीन रखी हुई है जो वहाँ पर कंडम पड़ी हुई है। इस मशीन का मैकेनिक भारत में नहीं है, जिस कारण ये लाखों की मशीन कबाड़ बन चुकी है। लेकिन फिर भी आज अलग -अलग प्रांतों से किसान लोग यहाँ पर इस मशीन को देखने के लिए आते हैं। इस खास मशीन का मॉडल कल्टीवेशन D5 है। यूनाइटेड किंगडम में इसका निर्माण 1984 में किया गया था। इस ट्रैक्ड मशीन की ताकत 6 सिलेण्डरी है। 6 सिलेंडरों से इसकी पूरी ताकत संचालित होती है और इसकी संरचना उस समय की बड़ी और ख़ास संरचनाओं में से एक थी। और आज के समय में इस तरह की बुनियादी मशीनें बहुत बनने लगी हैं, लेकिन इस Caterpillar D5 की तरह बनाई गई अब जो मशीनें हैं, जैसे JCB है और जो अन्य मशीनें बन रही हैं, वो अब फ़िलहाल वातावरण अनुकूलित भी हो चुकी हैं। उसमें वातावरण अनुकूलित ऐसे AC लगाए गए हैं, हीटर लगाए गए हैं, ताकि उनको ड्राइव करने वाले, उनको चलाने वाले जो ड्राइवर हैं उनको ज़्यादा दिक्कतें न आई। इसी तरह की मशीनों के कारण आज बड़े बड़े हाईवे, नेशनल हाईवे बनाए जाते हैं। सैकड़ों किलोमीटर सड़कें इस समय बनाई जा सकती हैं इन मशीनों की बदौलत। Caterpillar D5 एक ऐसी विशाल मशीन है जो कि एक ट्रॉली मिट्टी को अपने साथ अचानक और तेज़ गति से खींच सकता था। भारी दबाव को ये मशीन बड़ी आसानी से झेल सकती थी।